देशमुख। कच्चा चिट्ठा में सबसे पहले गोगामेड़ी हत्याकांड से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर से शुरुआत करेंगे। गोगामेड़ी मर्डर केस की जांच में जुटी पुलिस ने इस मामले में एक छात्रा को गिरफ्तार किया है। बहुत बड़ी खबर आ रही है। Jaipur police commissioner Biju George Joseph ने छात्रा की गिरफ्तारी की पुष्टि भी कर दी है। दरअसल आरोप यह है कि शूटर Nitin Fauzi हत्या से पहले पूजा सैनी के घर पर रुका था। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार छात्रा का नाम पूजा सैनी है और वो टोंक जिले की रहने वाली है। पूजा सैनी और उसका पति हथियारों की तस्करी का काम करते हैं। उसने इस हत्याकांड में शूटर्स को हथियार मुहैया करवाने में अहम रोल निभाया था। साथ ही sukhdev singh gogamedi की रेकी भी की गई थी। तो ये गिरफ्तारी भी बेहद खास मानी जा रही है और हथियार मुहैया करवाने में भी अहम किरदार इसका माना जा रहा है। तो गिरफ्तारी यहां पर हो चुकी है। सवालों की लंबी फहरिस्त है। गोगामेड़ी हत्याकांड में एक छात्रा की गिरफ्तारी, पूजा सैनी इसका नाम बताया गया है। पूजा सैनी के घर पर एक शूटर रुका था। पूजा पर गोगामेड़ी की रेकी का भी यहां पर गंभीर आरोप लगा है। हालांकि इन आरोपों में कितनी सच्चाई है, जांच का दायरा काफी बढ़ चुका है। ऐसे में जो तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं वो पूजा सैनी की है। ये वही छात्रा बताई जा रही है जिसकी गिरफ्तारी यहां पर हुई है, जिसका एक अहम किरदार इस हत्याकांड से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है, क्योंकि इसी के घर पर एक शूटर रुका था। तो गोगामेड़ी हत्याकांड के पहले दिन ही यह दावा किया गया था कि इस हत्याकांड का कनेक्शन लॉरेंस बिश्नोई गैंग से है और अब यही बात बिल्कुल साफ नजर आने लगी है। दरअसल गोगामेड़ी न सिर्फ राजस्थान के अंदर लॉरेंस बिश्नोई गैंग के लिए मुसीबत बन चुके थे, बल्कि गोगामेड़ी की वजह से लॉरेंस की दहशत भी खत्म हो चुकी थी।
Sukhdev Singh Gogamedi murder case की हर हकीकत अब सामने आने लगी है। बेखौफ हमलावरों की गोलियों का शिकार हुए sukhdev singh gogamedi की हत्या की वजह पता चल गई है। बेहद खतरनाक गैंगस्टर माने जाने वाले लॉरेंस बिश्नोई और गोगामेड़ी की दुश्मनी आखिर क्यों थी, इस सवाल का जवाब भी मिल गया है। sukhdev singh gogamedi आखिर क्यों लॉरेंस बिश्नोई के गुर्गों की आंखों में चुभ रहे थे, इसका भी खुलासा हो गया है। sukhdev singh gogamedi के कत्ल में सिर्फ दो शूटर्स का रोल नहीं है। यह मर्डर बहुत प्लानिंग के साथ और बहुत चालाकी के साथ खास मकसद से अंजाम दिया गया था।
sukhdev singh gogamedi का कत्ल करने वाले दोनों शूटर्स की गिरफ्तारी के बाद पूछताछ में हो रहे खुलासों ने पुलिस को भी हैरान कर दिया है। दरअसल sukhdev singh gogamedi के पूरे कत्ल की कहानी इन दो शब्दों में उलझी हुई है, donation money versus protection money. दरअसल इस पूरे मामले में जो जानकारी सामने आ रही है वो ये बता रही है कि ये पूरी लड़ाई लॉरेंस बिश्नोई गैंग और राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष रहे sukhdev singh gogamedi के बीच चल रही थी।
लॉरेंस बिश्नोई गैंग और उसका ये पूरा साम्राज्य चलाने के लिए बड़ी मात्रा में धन की आवश्यकता होती है, क्योंकि शूटरों को रकम देने और आधुनिक हथियारों के खरीद की जरूरत है। अपराध के साम्राज्य को चलाने और अत्याधुनिक हथियारों के खरीद की खातिर लॉरेंस बिश्नोई गैंग बड़े पैमाने पर धमकियां देकर वसूली की प्लानिंग में लगा हुआ था।
जिन शूटर्स को sukhdev singh gogamedi की हत्या के मामले में गिरफ्तार किया गया है वो पूछताछ में तमाम चौंकाने वाले खुलासे कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि Nitin Fauzi और Rohit Rathore ये दोनों शूटर लॉरेंस बिश्नोई के खास गुर्गे रोहित गोदारा से जुड़े हुए थे और उनको जानते भी थे। अपने खजाने को भरने के लिए लॉरेंस बिश्नोई ने राजस्थान को चुना। राजस्थान एक बहुत ही समृद्ध राज्यों में से एक है और यहां पर मौजूद बड़े बड़े व्यापारियों को धमकाकर उनसे प्रोटेक्शन मनी यानी रंगदारी वसूलने की प्लानिंग पर लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने रोड मैप तैयार कर लिया था। लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने राजस्थान में व्यापारियों से मोटी रकम यानी प्रोटेक्शन मनी वसूलने का जिम्मा अपने खास गुर्गे रोहित गोदारा को दे रखा था। रोहित गोदारा ने अपना काम भी शुरू कर दिया था। सूत्रों से पता चला है कि लॉरेंस बिश्नोई का खौफ दिखाकर रोहित गोदारा व्यापारियों को धमकी दिलाने का काम कर रहा था, लेकिन उसके इस पूरे रोड मैप में सबसे बड़ी दीवार बनकर उभरे sukhdev singh gogamedi. राजस्थान के रतनगढ़ के एक बड़े व्यापारी जिनका नाम महिपाल है, उनसे लॉरेंस बिश्नोई के गुर्गे रोहित गोदारा ने 50 लाख की रंगदारी मांगी।
रतनगढ़ के व्यापारी महिपाल के sukhdev singh gogamedi से अच्छे रिश्ते थे। sukhdev singh gogamedi राजस्थान का एक दबंग राजपूत नेता था, जिसके पास धनबल और बाहुबल दोनों था। सुखदेव सिंह के इशारे पर हजारों की भीड़ इकट्ठा हो जाती थी। यही वजह थी कि रतनगढ़ के व्यापारी को लगा कि सुखदेव सिंह के नाम का इस्तेमाल कर लॉरेंस बिश्नोई गैंग के खौफ से बचा जा सकता है।
इसीलिए रोहित गोदारा की धमकियों को राजस्थान के रतनगढ़ के व्यापारी महिपाल ने नजरअंदाज किया और यह जवाब दिया कि sukhdev singh gogamedi ने लॉरेंस बिश्नोई को रंगदारी देने से मना कर दिया है।
ऐसे में लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गुर्गे रोहित गोदारा को एक बहुत बड़ा झटका लगा, क्योंकि इसकी वजह से उसके गैंग का खौफ खत्म हो रहा था। रोहित गोदारा और sukhdev singh gogamedi के बीच रंजिश यहीं से शुरू होती है और ये रंजिश उस वक्त और ज्यादा बड़ी हो जाती है जब लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गुर्गे चूरू, सीकर और जयपुर में भी रंगदारी मांगते हैं। लेकिन इन तीनों इलाकों के व्यापारी भी रतनगढ़ के व्यापारी महिपाल के रास्ते पर चलते हुए लॉरेंस बिश्नोई गैंग को रंगदारी देने से मना कर देते हैं। इन व्यापारियों ने भी sukhdev singh gogamedi का नाम लेकर रोहित गोदारा को रंगदारी देने से मना कर दिया। अब देखा जाए तो यहां पर नाकामी का ठीकरा रोहित गोदारा के सिर पर फूटने वाला था, क्योंकि रोहित गोदारा लॉरेंस बिश्नोई गैंग के लिए रंगदारी वसूली में नाकाम साबित हो रहा था। इसकी वजह sukhdev singh gogamedi बन रहे थे। इन हालातों में रोहित गोदारा ने sukhdev singh gogamedi को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया। लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने इलाके बनाए हुए थे और राजस्थान का पूरा इलाका रोहित गोदारा को वसूली के लिए दिया गया था। रोहित गोदारा के बाद लॉरेंस बिश्नोई गैंग का सबसे भरोसेमंद आदमी राजस्थान के अंदर वीरेंद्र चारण था। वीरेंद्र चारण का भी इस हत्या में रोल सामने आ रहा है। यानी लॉरेंस बिश्नोई के राजस्थान गैंग में नंबर 1 रोहित गोदारा था और नंबर 2 वीरेंद्र चारण था। sukhdev singh gogamedi के मन में रोहित गोदारा और उसके शूटर को लेकर कोई भी डर नहीं था। उसकी वजह यह है कि दोनों ही पहले से एक दूसरे को जानते थे और दोनों ही आसपास के इलाकों के रहने वाले थे।
सुखदेव गोगामेड़ी राजस्थान के हनुमानगढ़ के रहने वाले थे और रोहित गोदारा पड़ोस के बीकानेर के रहने वाले हैं। दोनों को इस इलाके के लोग अच्छी तरह से जानते हैं। लॉरेंस गैंग के अधिकतर गुर्गे भी हनुमानगढ़, बीकानेर, नागौर समेत शेखावाटी इलाके के ज्यादा हैं और यही वो इलाका है जो करणी सेना के प्रभाव वाला इलाका माना जाता है। करणी सेना के कई पदाधिकारी और कार्यकर्ता इसी इलाके में प्रॉपर्टी के काम में लगे हुए हैं। ऐसी स्थिति में करणी सेना के लोग लॉरेंस गैंग के गुर्गों को जवाब देने में ज्यादा सक्षम माने जाने लगे।
ऐसे में लॉरेंस बिश्नोई गैंग को लगा कि अगर sukhdev singh gogamedi को रास्ते से हटा दिया गया तो करणी सेना के पदाधिकारियों और उनके कार्यकर्ताओं का मनोबल टूट जाएगा और व्यापारी लॉरेंस बिश्नोई गैंग को प्रोटेक्शन मनी यानी रंगदारी देने के लिए मजबूर हो जाएंगे। बड़ी बात यह भी है कि रोहित गोदारा भले ही खुद को लॉरेंस बिश्नोई का खासम खास समझता था, लेकिन sukhdev singh gogamedi ने कभी रोहित गोदारा को बहुत तवज्जो नहीं दी, क्योंकि वो उसी के आसपास के इलाके का रहने वाला था और रोहित गोदारा को पहले से जानता भी था। रोहित गोदारा विदेश में मौजूद है और ऐसी स्थिति में उसने sukhdev singh gogamedi को रास्ते से हटाने का काम अपने नीचे राजस्थान में गैंग के नंबर 2 मेंबर वीरेंद्र चारण को सौंपा।
वीरेंद्र चारण ने गुरुग्राम की जेल में बंद रोनी राजपूत और भवानी सिंह से संपर्क साधा और शूटर का इंतजाम करने के लिए कहा। इसके बाद रोनी राजपूत ने Rohit Rathore और Nitin Fauzi को sukhdev singh gogamedi का कत्ल करने के लिए चुना। Nitin Fauzi ने 9 नवंबर को पुलिस की एक टीम पर फायरिंग की थी। इस मामले में उस पर केस चल रहा था और वो फरार था। लॉरेंस बिश्नोई गैंग के द्वारा Nitin Fauzi को यह भरोसा दिलाया गया कि अगर वो sukhdev singh gogamedi का कत्ल कर देगा तो उसको दुबई शिफ्ट कर दिया जाएगा और इस तरह से वो पुराने केस से भी बच जाएगा और विदेश में आराम से रह सकेगा। दुबई शिफ्ट होने की लालच में Nitin Fauzi इस हत्याकांड में फंस गया।
दूसरी तरफ Rohit Rathore की sukhdev singh gogamedi से निजी दुश्मनी थी, क्योंकि रेप के एक मामले में sukhdev singh gogamedi ने Rohit Rathore का पक्ष न लेते हुए लड़की और उसके परिवार का पक्ष लिया था।
इस तरह बहुत आसानी से विदेशी धरती पर बैठे बैठे लॉरेंस बिश्नोई के गुर्गे रोहित गोदारा और वीरेंद्र चारण ने sukhdev singh gogamedi की हत्या की पूरी रणनीति तैयार कर ली। लेकिन खास बात यह थी कि रोहित गोदारा और वीरेंद्र चारण के शूटर Rohit Rathore और Nitin Fauzi एक दूसरे को जानते नहीं थे। हत्याकांड के 5 घंटे पहले दोनों एक दूसरे से मिले थे। sukhdev singh gogamedi की पहचान हो सके इसके लिए रोहित गोदारा ने वीरेंद्र चारण के जरिए इन दोनों शूटरों के पास sukhdev singh gogamedi की तस्वीर पहुंचाई थी।
राजस्थान के व्यापारियों के सामने एक मुश्किल ये भी थी कि वो करणी सेना को डोनेशन भी देते थे। एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती। अब व्यापारियों को एक कुछ चुनना था, या तो वो करणी सेना को डोनेशन देते रहे या फिर लॉरेंस गैंग को प्रोटेक्शन मनी दे। इन हालात में राजस्थान के व्यापारियों ने sukhdev singh gogamedi को ज्यादा अहमियत दी।
मतलब साफ है कि sukhdev singh gogamedi का राजस्थान के अंदर बड़ा कद और राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना को चलाने के लिए जरूरी समर्थन बनाए रखने की वजह से उनका लॉरेंस बिश्नोई गैंग के साथ सीधा संघर्ष हुआ। sukhdev singh gogamedi एक बड़े नेता और संगठनकर्ता जरूर थे, लेकिन वो अपनी सुरक्षा के लिए सरकार और पुलिस के तंत्र पर निर्भर थे। जब sukhdev singh gogamedi ने लॉरेंस बिश्नोई गैंग के द्वारा मांगी जा रही रंगदारियों का विरोध शुरू किया, तभी से लॉरेंस बिश्नोई के गुर्गे sukhdev singh gogamedi को रास्ते से हटाने के लिए धमकियां दे रहे थे। लेकिन sukhdev singh gogamedi इन धमकियों से डरे नहीं, बल्कि उन्होंने राजस्थान की अशोक गहलोत सरकार से उस वक्त सुरक्षा मांगी थी।
राजस्थान के व्यापारी और राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के लोग भी अशोक गहलोत सरकार से इस बात की मांग कर रहे थे, लेकिन दावा किया जाता है कि पुलिस अधिकारियों द्वारा इस फाइल को पास कराने के बाद भी राजस्थान सरकार ने sukhdev singh gogamedi को सुरक्षा देने की फाइल को खारिज कर दिया। ऐसे में सरकार की तरफ से सुखदेव सिंह को कोई सपोर्ट नहीं मिला और वो अकेले पड़ गए और उन्हें अपनी सुरक्षा के लिए निजी सुरक्षा कर्मियों का सहारा लेना पड़ा।
लेकिन जिस दिन sukhdev singh gogamedi का कत्ल हुआ उस दिन उनके निजी सुरक्षाकर्मी छुट्टी पर थे और उनके पास सिर्फ 2 सुरक्षाकर्मी मौजूद थे। इस बात की जानकारी भी sukhdev singh gogamedi के हमलावरों Rohit Rathore और Nitin Fauzi को मिल रही थी, क्योंकि नवीन शेखावत, जो कि sukhdev singh gogamedi की जान पहचान का था, sukhdev singh gogamedi की कमजोरी के बारे में इन दोनों हमलावरों को पूरी जानकारी दे रहा था। शक तो यह भी जताया जा रहा है कि नवीन सिंह शेखावत लॉरेंस बिश्नोई गैंग से हाथ मिला चुका था। इस तरह लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने रेकी करने के बाद बहुत आसानी से sukhdev singh gogamedi को अपने रास्ते से हटा दिया। बड़ी बात यह है कि sukhdev singh gogamedi की हत्या भी उस वक्त की गई जब अशोक गहलोत राज्यपाल को इस्तीफा दे चुके थे और वो सिर्फ एक कार्यवाहक मुख्यमंत्री के तौर पर काम कर रहे थे। यानी गोगामेड़ी के मर्डर के लिए जो समय चुना गया वो भी एक शक पैदा करता है,
सवाल यह है कि क्या लॉरेंस बिश्नोई गैंग आगे राजस्थान में व्यापारियों को धमकाकर उनसे रंगदारी वसूल कर पाएगा और क्या व्यापारियों के बीच मौजूद डर कम हो पाएगा? सुखदेव गोगामेड़ी को रास्ते से हटाने के बाद क्या लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गुर्गों का कब्जा और दहशत राजस्थान में कायम हो पाएगी? इन सभी सवालों का जवाब आने वाले दिनों में मिलेगा।
क्योंकि अब राजस्थान में बीजेपी की सरकार बनने जा रही है और राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के एक्शन से ही तय होगा कि लॉरेंस गैंग राजस्थान में जड़ें जमा पाएगा या नहीं।